प्रिय दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। इस video में आपको LED display technology यह क्या है के बारे में बता रही हूँ। ये प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी कैसे कार्य करते हैं, led screen का उपयोग कहाँ-कहाँ होता है। प्रिय दोस्तों, कृपया मेरे video को अंत तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे video पर कमेंट करना न भूलें। मैं भविष्य में इस प्रकार के उपयोगी video बनाती रहूँगी, इसलिए आप मुझसे जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना सुनिश्चित करें। LED display technology यह क्या है? एलईडी का उपयोग अब अनुप्रयोगों की एक विस्तृत श्रृंखला के लिए किया जाता है। जब से वे व्यावहारिक व्यावसायिक उपयोग के लिए विकसित किए गए थे, वे अतीत के पारंपरिक इनकंडेसेंट प्रकाश बल्बों के लिए एक लोकप्रिय विकल्प बन गए हैं। आज LED technology का उपयोग विभिन्न उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है और अन्य प्रकार की display technology पर कई लाभ प्रदान करता है। यहाँ कुंजी अत्यंत बड़े पैमाने पर अल्ट्रा ब्राइट उच्च गुणवत्ता वाली इमेज को वितरित करने की क्षमता है। यह समझना कि ये प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी कैसे कार्य करते हैं। LED display technology क्या है? प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी ठोस अवस्था वाले उपकरण हैं जो प्रकाश बनाने के लिए अर्धचालक और इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस का उपयोग करते हैं। संक्षेप में, यह किसी पदार्थ से प्रकाश उत्सर्जित करने की प्रक्रिया है जब उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। अनिवार्य रूप से एलईडी विद्युत ऊर्जा को सीधे प्रकाश में परिवर्तित करते हैं, जो पारंपरिक इनकंडेसेंट प्रकाश व्यवस्था से भिन्न होती है, जो प्रकाश उत्पन्न करने के लिए हीट ऊर्जा का उपयोग करती है, जिसके परिणामस्वरूप आमतौर पर हीट के नुकसान के माध्यम से ऊर्जा की एक महत्वपूर्ण वेस्ट होती है। इसकी तुलना में LED technology को अक्सर कोल्ड लाइट टेक्नोलॉजी के रूप में जाना जाता है, क्योंकि एलईडी से कम हीट उत्पादन होता है और तथ्य यह है कि वे गैर प्रकाश उत्पादन हीट के रूप में ऊर्जा बर्बाद नहीं करते हैं।
अतीत में दृश्य प्रकाश एलईडी कम तीव्रता के थे और लाल रंग तक सीमित थे। हालाँकि एलईडी अब लाल, नारंगी, पीले, हरे, नीले और सफ़ेद रंगों सहित पूरे प्रकाश स्पेक्ट्रम को कवर करते हैं। नतीजतन अब उनका उपयोग कई अलग-अलग उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है, जिसमें display technology भी शामिल है, जो बाहरी सेटिंग्स में भी असाधारण, सटीक रंग और स्टैंडआउट ब्राइटनेस प्रदान करता है। The rise of LED. जल्द से जल्द LED technology ने कम तीव्रता वाले इंफ्रारेड प्रकाश का उत्सर्जन किया, जो लाल रंग तक सीमित था। जैसे इन छोटी रोशनी में वैसी व्यापक व्यावसायिक अनुकूलता नहीं थी जैसी वे अब करते हैं, हालाँकि वे अभी भी आमतौर पर कारों में इनकंडेसेंट और नियॉन इंडिकेटर लैंप जैसी चीज़ों के प्रतिस्थापन के रूप में उपयोग किए जाते थे और उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए विभिन्न रिमोट कंट्रोल सर्किट में प्रोग्रेसिवली इंटीग्रेटेड होते थे। एलईडी का उपयोग कैलकुलेटर, रेडियो, टेलीफोन और घड़ियों में भी किया जाता था। हालाँकि यह 1970 के दशक तक नहीं था कि एलईडी अधिक किफ़ायती हो गए और विभिन्न रंगों की एक श्रृंखला में उनके प्रकाश उत्पादन स्तर के मामले में अधिक क्षमता थी। एलईडी प्रौद्योगिकी में सबसे हालिया अनुसंधान और विकास के लिए धन्यवाद देने के लिए हमारे पास बड़े पैमाने पर भारत, जापानी, कोरियाई प्रौद्योगिकी निर्माता है। इसके परिणामस्वरूप बढ़ी हुई दक्षता के साथ अविश्वसनीय रूप से उच्च प्रकाश उत्पादन क्षमता प्राप्त हुई है। बाजार में प्रतिस्पर्धा जैसे कारकों के कारण यह टेक्नोलॉजी अब तेजी से लागत प्रभावी है। इन परिवर्तनों ने एलईडी आधारित प्रौद्योगिकी के और विकास को सक्षम किया और आज हम जिस तरह के अनुप्रयोगों से परिचित हैं, जैसे एलईडी पैनल में अंतिम उपयोग। LED screen क्या है? एक LED screen या एलईडी वॉल की तुलना अक्सर एक विशाल टेलीविज़न या कंप्यूटर मॉनिटर से की जाती है। हालाँकि स्क्रीन स्वयं अलग तरह से बनाई गई है और वास्तव में एक समग्र display पैनल बनाने के लिए एक साथ रखे गए कई प्रकाश उत्सर्जक डायोड से बना है। इनमें से प्रत्येक एलईडी तीन रंगों का उत्सर्जन करता है, लाल, हरा और नीला, और जब संयुक्त होता है तो स्पेक्ट्रम में अधिकांश रंग प्रदर्शित कर सकते हैं।
LED technology को LCD liquid crystal display technology के साथ भ्रमित नहीं होना चाहिए, जिसका उपयोग अक्सर टेलीविज़न या कंप्यूटर मॉनिटर में किया जाता है। अक्सर ब्रांड अपनी स्क्रीन को एलईडी टीवी स्क्रीन या एलईडी मॉनिटर के रूप में विज्ञापित करेंगे, लेकिन वे ऑल्टरनेटिव प्रकाश स्रोत को बदलने के लिए एलईडी बैकलाइट्स के साथ केवल एलसीडी स्क्रीन है। LED screen LCD screen से बिल्कुल अलग टेक्नोलॉजी है। जबकि एलसीडी को इंडोर उपयोग को ध्यान में रखकर बनाया गया है और छोटे पैमाने पर बनाए गए हैं, एलईडी बहुत बड़ी सेटिंग्स के लिए डिज़ाइन किए गए हैं, अक्सर सम्मेलन स्थलों या शॉपिंग सेंटर जैसे स्थानों में उपयोग किया जाता है। एलईडी के उच्च ब्राइटनेस आउटपुट के कारण वे एलसीडी टेक्नोलॉजी के विपरीत ब्राइट बाहरी स्थानों में इमेज को वितरित करने में भी अधिक सक्षम है। LED स्क्रीन का उपयोग निम्नलिखित सहित कई अनुप्रयोगों के लिए किया जा सकता है। इवेंट स्पेस, उच्च संकल्प, इंडोर एलईडी स्क्रीन प्रदर्शनी केंद्रों, सम्मेलनों, अभिनव विपणन प्रतिष्ठानों और कॉरपोरेट कार्यक्रमों जैसे इंडोर इवेंट स्पेस के लिए एक लोकप्रिय प्रदर्शन विकल्प है। कॉरपोरेट और शैक्षिक में उपयोग, अत्यधिक आकर्षक और सूचनात्मक कंटेंट देने के लिए एलईडी स्क्रीन का उपयोग एक महान माध्यम के रूप में किया जा सकता है। यह चित्र, वीडियो, पाठ या डेटा का प्रतिनिधित्व करने वाली चित्रमय जानकारी हो सकती है। इस कंटेंट को अत्यधिक उच्च गुणवत्ता में वितरित करना आपके दर्शकों से समग्र जुड़ाव बढ़ाने, कार्यस्थल सहयोग सुनिश्चित करने और कॉरपोरेट और शैक्षिक दोनों सेटिंग्स में विशिष्ट संदेशों को सुदृढ़ करने का एक आदर्श तरीका है। डिजिटल साइनेज और रिटेल। डिजिटल साइनेज ने हाल ही में बड़े पैमाने पर वृद्धि देखी है। पूरी दुनिया में शॉपिंग सेंटर, कम्यूटर नेटवर्क और कंपनी ऑफिस स्पेस जैसी जगहों पर दर्शकों को उच्च प्रभाव देने के लिए विभिन्न प्रचार और वाणिज्यिक कंटेंट की एक श्रृंखला प्रदर्शित करने के लिए एलईडी स्क्रीन का उपयोग किया जाता है। एलईडी प्रौद्योगिकी के लाभ। उच्च रिज़ॉल्यूशन LED स्क्रीन अत्यधिक उच्च प्रभाव वाले संदेश देते हैं। हमने नीचे प्रमुख लाभों को रेखांकित किया है।
कम कीमतों के लिए बेहतर technology जब आप बात कर रहे होते हैं तो अन्य display प्रकारों की तुलना में LED स्क्रीन आमतौर पर बेहतर मूल्य और कम लागत प्रदान करती है। जब बड़े स्थानों के लिए प्रदर्शन विकल्पों की तलाश की जाती है तो उनकी समग्र रिज़ॉल्यूशन, गुणवत्ता और पिक्सेल प्रति इंच के कारण वे अक्सर सबसे अच्छे विकल्प होते हैं, जो आपको मिलने वाली गुणवत्ता के लिए उचित मूल्य पर आते हैं। ब्राइटनेस और लचीलापन की एप्लिकेशन। ब्राइट परिवेश प्रकाश से LED स्क्रीन वास्ट नहीं है। जैसे वे बहुत ब्राइट वातावरण में उपयोग के लिए उपयुक्त हैं, जैसे कि बाहरी पार्क या खरीदारी की जगह या घर के अंदर जहां खिड़कियों या दरवाजों से अतिरिक्त प्रकाश फिल्टर होता है। व्यावसायिक उपयोगों के लिए अनुभवात्मक स्थान। जब LED और स्क्रीन आकार की बात आती है तो लगभग कोई सीमा नहीं होती है। यदि आप इसे वहन कर सकते हैं तो आप छवि गुणवत्ता से कभी समझौता किए बिना अपने स्क्रीन आकार को उतना बड़ा कर सकते हैं जितना आपका स्थान अनुमति देगा। हालांकि यह कस्टम कंटेंट बनाने की आवश्यकता के साथ आता है, इसलिए इसका ध्यान रखना महत्वपूर्ण है। आकार और पहलू अनुपात पर प्रतिबंध की कमी काफी हद तक इस तथ्य के कारण है कि LED स्क्रीन मॉड्यूलर है। इसका मतलब है कि वे कई अलग-अलग पैनल और मॉड्यूल से बने होते हैं, जिन्हें आपके लिए आवश्यक सटीक स्क्रीन आयाम बनाने के लिए जोड़ा जा सकता है। प्रिय दोस्तों, मेरे video को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे video पर कमेंट करना न भूलें। मैं भविष्य में इस प्रकार के उपयोगी video बनाती रहूंगी, इसलिए आप मुझसे जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना सुनिश्चित करें। आपके समर्थन के कारण मेरा चैनल लगातार बढ़ रहा है। धन्यवाद।